हेलो दोस्तों, welcome to our channel. हम allu Arjun के carrier ki panch सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों के बारे में देखने वाले हैं कि पाँचवें नंबर पर फिल्म है रेस गुरु। 2014 में आई फिल्म है। यह फिल्म को बहुत ही शानदार पब्लिक रिस्पांस मिला था। यह अल्लू अर्जुन की carrier की पहली फिल्म थी जिसने 100 करोड़ के आंकड़े को पार किया था। वहीं यह हिंदी में भी यूट्यूब पर फ्री में अवेलेबल है लक्की the racer नाम से, जिसे 170 मिलियन से भी ज़्यादा का व्यू मिल चुका है यूट्यूब पर। वहीं चौथे नंबर पर है डीजे। यह फिल्म तो आप सब में से ज़्यादातर लोगों ने देख ही चुका होगा। यह भी फिल्म को बहुत ही शानदार रिस्पांस मिला था और यूट्यूब पर भी यह फिल्म अवेलेबल है, जिसे 450 मिलियन से भी ज़्यादा का व्यू मिल चुका है, यानी 4500 करोड़ से भी ज़्यादा के लोग इस फिल्म को हिंदी वर्जन में देख चुके हैं। वहीं इस फिल्म का बजट 50 करोड़ रुपया था। लाइफ टाइम इसने 115 करोड़ 10 लाख रुपया की कमाई करके बहुत ही खास फिल्म हुई थी अल्लू अर्जुन के लिए। वहीं तीसरे नंबर पर है सरनायडू। 2016 में आई फिल्म सरनायडू का बजट 50 करोड़ रुपया था। लाइफ टाइम इसने 127 करोड़ रुपया 6 लाख की कमाई करके बहुत ही बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी अल्लू अर्जुन की carrier की। वहीं दूसरे नंबर पर है अल्ला वैकुंठपुरमुलो। यह फिल्म को 2020 में रिलीज किया गया था, जिसका बजट 100 करोड़ रुपया था। अल्लू अर्जुन की carrier की पहली सबसे महंगी फिल्म थी। वहीं इस फिल्म ने बहुत ही शानदार पब्लिक कमाई किया, 280 करोड़ की लाइफ टाइम कमाई करके अल्लू अर्जुन की carrier की सबसे best film बन चुकी थी। यह फिल्म को हिंदी में भी रिलीज किया जाना था, मगर इस फिल्म का राइट खरीद लिया गया था हिंदी वालों ने रीमेक करने के लिए, इसीलिए यह फिल्म को 4 करोड़ रुपए देकर हिंदी में रिलीज नहीं किया गया था। इसका रीमेक भी आने वाला है अगले साल 2023 के शुरुआत में ही। वहीं पहले नंबर पर है पुष्पा का पार्ट 1, जो कि आप सब में से ज़्यादातर लोगों ने देख ही चुका होगा। यह फिल्म का बजट 170 करोड़ रुपया था। वहीं इसने लाइफ टाइम 165 करोड़ रुपया कमा के एक अल्लू अर्जुन की carrier की सबसे best film साबित हुई थी। वहीं इसी के साथ यह 2021 में रिलीज हुई पहली ऐसी फिल्म थी जिसने इतना ज़्यादा कमाई किया है। 2021 की पहली सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म अल्लू अर्जुन की नाम यह चली गई है, जो कि अब इसका रिकॉर्ड तो कोई तोड़ ही नहीं सकता क्योंकि अब 2021 आ ही नहीं सकता। ये रही अल्लू अर्जुन की carrier की पांच सबसे ज़्यादा सबसे best film है। अगर आप भी किसी का तरफ का अपडेट चाहिए तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए और ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।